नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित आज के इस वीडियो में हम द हिंदू में पब्लिश एक एडिटोरियल और दो आर्टिकल पर चर्चा करेंगे। एडिटोरियल जिस पर हम चर्चा करेंगे उसका शीर्षक है the right call, और जिन दो आर्टिकल या आलेखों पर हम चर्चा करने वाले हैं उसमें से पहले का शीर्षक है laying the foundation for faster growth और दूसरे का शीर्षक है losing the plot on women's safety. सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं संपादकीय से। संपादकीय जिसका शीर्षक है the right call, यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय विभिन्न घटकों के बीच शक्तियों का विभाजन के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है सुप्रीम कोर्ट द्वारा आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के आदेश पर रोक। अब जरा हम यह देखते हैं कि आखिर मामला क्या है। मामला यह है कि 1 अक्टूबर को आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के द्वारा बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका या हेबियस कॉर्पस से संबंधित एक याचिका पर सुनवाई चल रही थी और हमें यह पता है कि बंदी प्रत्यक्षीकरण के अंतर्गत अगर राज्य किसी व्यक्ति को हिरासत में लेता है तो फिर उसके हिरासत के औचित्य को सिद्ध करने के लिए उसकी गिरफ्तारी के 24 घंटे के भीतर उसे निकट के मजिस्ट्रेट के पास ले जाया जाता है। तो इसी बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका की सुनवाई के दौरान हाई कोर्ट ने एक अंतरिम आदेश जारी किया। देखिए आखिर इस अंतरिम आदेश में क्या बात है। इस अंतरिम आदेश के द्वारा हाई कोर्ट ने राज्य सरकार से यह पता करने में सहायता मांगी कि क्या अदालत इस तरह का निष्कर्ष रिकॉर्ड कर सकती है कि राज्य में संवैधानिक व्यवस्था चरमरा गई है। जी, यहां पर जो मुख्य मुद्दा है वह मुद्दा यहां पर यह है कि न्यायपालिका के द्वारा कार्यपालिका से यह बात कही जा रही है कि वह बताए कि क्या संवैधानिक व्यवस्था चरमरा गई है। तो जब आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के द्वारा राज्य को यह अंतरिम आदेश दिया गया तो इस आदेश के बाद राज्य ने हाईकोर्ट में आदेश को वापस लेने से संबंधित एक याचिका दायर की, परंतु हाईकोर्ट ने क्या किया कि इस आवेदन को अस्वीकार कर दिया। तो फिर राज्य सरकार ने दो कार्य किए। एक कार्य यहां पर यह किया कि हाईकोर्ट के आदेश के विरुद्ध सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की और सीजीआई को या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को एक पत्र लिखा। इस पत्र के द्वारा राज्य सरकार ने यह आरोप लगाया कि लोकतांत्रिक तरीके से चुनी गई सरकार को अस्थिर या गिराने के लिए आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब राज्य सरकार के द्वारा हाईकोर्ट के अंतरिम आदेश के विरुद्ध सुप्रीम कोर्ट में जो याचिका दायर की गई थी, तो इस अंतरिम आदेश के विरुद्ध राज्य सरकार की अपील पर चीफ जस्टिस बोबडे की अध्यक्षता वाली पीठ के समक्ष सुनवाई के लिए आई। तो मुख्य न्यायाधीश की पीठ ने हाईकोर्ट के इस अंतरिम आदेश को निराशाजनक बताया और इस अंतरिम आदेश पर रोक लगा दी। इस अंतरिम आदेश पर रोक लगाने का आखिर कारण क्या है, तो उसके लिए हमें संवैधानिक प्रावधानों पर चर्चा करनी पड़ेगी, संवैधानिक विफलता से संबंधित तथ्यों पर। हमें यह पता है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 355 में यह उल्लेख है कि संघ का यह कर्तव्य होगा कि राज्य को बाहरी आक्रमण और आंतरिक अशांति से रक्षा प्रदान करे। साथ ही संघ का यह भी कर्तव्य होगा कि संघ यह सुनिश्चित करे कि प्रत्येक राज्य सरकार संवैधानिक प्रावधानों के अनुसार कार्य कर रही है। वहीं अनुच्छेद 356 के अनुसार राष्ट्रपति किसी राज्य में यह समाधान हो जाने पर कि राज्य में संवैधानिक तंत्र विफल हो गया है, आपातकाल की घोषणा कर सकता है। और यह कि संवैधानिक तंत्र विफल हुआ है, इसकी जानकारी उस संबंधित राज्य के राज्यपाल के द्वारा दी जाती है। फिर राष्ट्रपति शासन लगाने से संबंधित घोषणा को दो महीने के भीतर संसद के दोनों सदनों द्वारा अनुमोदन लेना आवश्यक है। तो अभी तक हम यहां पर क्या देख रहे हैं? हम यह देख रहे हैं कि राज्य में संवैधानिक विफलता संबंधी प्रश्न पर निर्णय करने का अधिकार न्यायपालिका का नहीं है। किसका है? कार्यपालिका का है और विधायिका का है। और यह अधिकार संवैधानिक व्यवस्था के अनुसार कार्यपालिका को दी गई है। न्यायपालिका, ध्यान दीजिएगा जो मैं बता रहा हूं, न्यायपालिका राष्ट्रपति शासन लगाने संबंधी आदेश और आधार की न्यायिक समीक्षा जरूर कर सकती है, लेकिन यह नहीं कह सकती है कि इस राज्य में या किसी भी राज्य में संवैधानिक तंत्र विफल हो गया है। और यह जो प्रावधान संविधान में दिया गया है कि न्यायपालिका राष्ट्रपति शासन लगाने संबंधी आदेश और आधार की न्यायिक समीक्षा कर सकती है, तो इसका उद्देश्य संवैधानिक व्यवस्था के उचित क्रियान्वयन को सुनिश्चित करना है।
इसका उदाहरण है एस आर बोम्मई मामला। और इस एस आर बोम्मई मामले में सर्वोच्च न्यायालय की 9 सदस्यीय पीठ ने यह बात कही थी कि किसी राज्य की सरकार को बहुमत प्राप्त है या नहीं, इसका निर्णय सदन के भीतर होगा, ना कि अनुमान के आधार पर होगा। तो अभी तक हमने जितनी चर्चा की तो उसके आधार पर हम यह कह सकते हैं कि आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के द्वारा जो अंतरिम आदेश जारी किया गया वह संवैधानिक व्यवस्था का उल्लंघन है, साथ ही शक्ति पृथक्करण के सिद्धांत के अनुकूल भी नहीं है, मतलब उसके प्रतिकूल है। लोकतंत्र की सफलता के लिए किस बात की आवश्यकता होती है? आवश्यकता इस बात की होती है कि शक्ति के पृथक्करण और शक्ति के वितरण के अंतर्गत शामिल संस्थाएं अपनी अपनी मर्यादाओं का पालन करें। शक्ति के पृथक्करण के अंतर्गत न्यायपालिका, विधायिका और कार्यपालिका के मध्य कार्य का विभाजन किया गया है और इसका उद्देश्य है देश में विधि के शासन या रूल ऑफ लॉ की स्थापना करना और कार्यपालिका और विधायिका की निरंकुशता के विरुद्ध संवैधानिक व्यवस्था के भीतर न्यायिक सक्रियता उचित है, परंतु न्यायिक संस्था की सर्वोच्चता को स्थापित करने के लिए किया गया कोई भी कार्य या दिया गया कोई भी न्यायिक आदेश लोकतांत्रिक एवं संवैधानिक मूल्यों को नुकसान पहुंचा सकता है और इस बात को आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट को समझनी चाहिए। अब इस संपादकीय से संबंधित यह प्रश्न प्रश्न है कि संवैधानिक व्यवस्था को बनाए रखने का दायित्व जितना विधायिका और कार्यपालिका पर है उतना ही न्यायपालिका पर भी है। कथन की समीक्षा करें। अब हम बढ़ते हैं अपने पहले आलेख की ओर। आलेख जिसका शीर्षक है laying the foundation for faster growth. यह आलेख इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इसे लिखा है सी रंगराजन ने, जो आरबीआई के पूर्व गवर्नर हैं। और यह आलेख जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय भारतीय अर्थव्यवस्था एवं योजना के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं इस आर्टिकल या आलेख को विस्तार के साथ। इस आर्टिकल का आधार क्या है? तो भारतीय अर्थव्यवस्था की स्थिति। अब जरा हम अर्थव्यवस्था की वर्तमान स्थिति पर एक नजर डालते हैं। अर्थव्यवस्था में मंदी की स्थिति है, हमें यह पता है। और रोचक तथ्य क्या है कि अर्थव्यवस्था में मंदी की यह जो स्थिति है उसका कारण गैर आर्थिक है। और यह गैर आर्थिक कारक क्या है या कारण क्या है? वह है कोरोना महामारी। और हमें यह पता है कि कोरोना महामारी के प्रसार को रोकने के लिए पूरे देश में लॉकडाउन लगा दिया गया था और इस लॉकडाउन के कारण आर्थिक क्रियाकलाप क्या हो गए थे? वह ठप हो गए थे। और इसका परिणाम क्या हुआ? तो वित्तीय वर्ष 2020-21 की पहली तिमाही में जीडीपी में संकुचन हुआ। वह भी कितना? वह भी लगभग 24%। फिर उसके बाद क्या हुआ? लॉकडाउन के नियमों में ढील दी गई, जिसके कारण आर्थिक क्रियाकलाप पहले की तुलना में तेज हो गया। और आर्थिक क्रियाकलाप में तेजी के कारण क्या परिणाम दिखा? तो वित्तीय वर्ष 2020-21 की दूसरी तिमाही में जीडीपी में जो संकुचन की दर थी उसमें कमी देखी गई और वह कम होकर कितने पर आई? माइनस सेवन पॉइंट फाइव परसेंट पर। अब देखिए, अभी तक हमने बात की है वित्तीय वर्ष 2020-21 की पहली छमाही पर। अब वित्तीय वर्ष 2020-21, मतलब मैं बात कर रहा हूं मौजूदा वित्तीय वर्ष की, कि दूसरी छमाही में यह अनुमान है कि अगर चौथी तिमाही, मतलब अगर तीसरी तिमाही में वृद्धि ना भी हो तो अगर चौथी तिमाही में जीडीपी में वृद्धि होती है तो पूरे वित्तीय वर्ष 2020-21 में कुल संकुचन की जो दर होगी जीडीपी की, वह कितनी होगी? माइनस छह से सात प्रतिशत के बीच। इसका कारण क्या है? इसका कारण है जीएसटी के संकलन में वृद्धि हो रही है। उसके अलावा अक्टूबर महीने में कोयला, स्टील और सीमेंट के आउटपुट में वृद्धि हुई है। इसका अर्थ है कि निजी क्षेत्र के प्रदर्शन में सुधार हो रहा है। अब इन सब के बीच कुछ सवाल हैं। सवाल यह है कि आगामी वित्तीय वर्ष मतलब 2021-22 में हमें अर्थव्यवस्था से किस प्रकार की आशा करनी चाहिए। दूसरा सवाल कि आगामी महीनों में मौद्रिक नीति स्थिति क्या रहनी चाहिए। तीसरा सवाल कि अगले वित्तीय वर्ष मतलब 2021-22 में राजकोषीय पहल या बजट में क्या होनी चाहिए, या यूं कहें कि किस प्रमुख क्षेत्र पर फोकस करना चाहिए। और फिर अगले वित्तीय वर्ष यानी कि 2021-22 में वृद्धि और निवेश की स्थिति क्या होनी चाहिए। तो जरा हम एक एक प्रश्न पर विचार करते हैं। सबसे पहले 2021-22 और उससे जुड़ी हुई आशा। आशा यह है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में वृद्धि की दर 8% होनी चाहिए, क्योंकि अगर यह होता है तो 2020-21 मतलब मौजूदा वित्तीय वर्ष में अर्थव्यवस्था को जो क्षति हुई है उसकी क्षतिपूर्ति संभव हो जाएगी। और अगर 2021-22 वित्तीय वर्ष में जीडीपी में वृद्धि दर अगर 8% मतलब सकारात्मक 8% अगर रहती है तो फिर अर्थव्यवस्था की स्थिति 2019-20 के अंत या 2020-21 के प्रारंभ वाली हो जाएगी। और यह संभव होगा कब? यह संभव तब होगा जब कोविड 19 से संबंधित प्रतिबंधों में पूर्ण रूप से समाप्ति हो जाएगी, और देश में दैनिक क्रियाकलाप सामान्य हो जाएगा और आर्थिक क्रियाकलाप में तेजी आ जाएगी और उत्पादन इकाइयां अपनी अधिकतम क्षमताओं का प्रयोग करने लगेंगी। उसके अलावा सरकारी व्यय में वृद्धि होगी और निजी क्षेत्र भविष्य को लेकर आशान्वित होने लगेंगे और आशान्वित होने के बाद फिर उनके भी व्यय में तेजी आएगी। उसके अलावा वैश्विक व्यापार के प्रति नजरिया में बदलाव होगा। यह बात क्यों कही जा रही है वो देखिए। यह बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम के अंतर्गत आत्मनिर्भर अर्थव्यवस्था की अवधारणा पर जोर दिया जा रहा है, लेकिन अर्थशास्त्रियों को इस आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम में संरक्षणवादी नीति व्यवहारिक स्तर पर दिख रही है। उनके अनुसार आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम में 1991 से पूर्व की स्थिति, जिसमें घरेलू उद्योग को संरक्षण देने के लिए आयातित वस्तु पर सीमा शुल्क में जो बढ़ोतरी की जा रही थी, ठीक वही स्थिति अभी दिख रही है। हमें हमेशा एक बात याद रखनी चाहिए, वह यह कि घरेलू उद्योग को संरक्षण देना आर्थिक नीति के अनुसार एक अच्छी बात है, परंतु संरक्षण उतना तक ही दिया जाना चाहिए जिसमें कि प्रतिस्पर्धा की भावना समाप्त ना हो, क्योंकि अगर घरेलू उद्योगों के समक्ष प्रतिस्पर्धा मौजूद नहीं होगी तो फिर 1991 से पहले वाली स्थिति देखी जा सकती है। और यह नीति अल्पकाल के लिए लाभ दे सकती है, परंतु दीर्घकाल के लिए कभी भी लाभ नहीं देने वाली होती है। और भारतीय निर्यात में वृद्धि के द्वारा ही 2021-22 वित्तीय वर्ष में वृद्धि में तेजी होगी। अब हम बात करते हैं मौद्रिक नीति समिति से संबंधित प्रश्न पर कि 2020-21 में हमने क्या देखा कि ज्यादातर मौद्रिक नीति की स्थिति एकोमोडेटिव रही और इस एकोमोडेटिव नीति के अंतर्गत क्या किया गया कि रेपो रेट या पॉलिसी रेट में कमी की गई और इसके अंतर्गत जो तीन प्रमुख कार्य किए गए वो देखिए। एक तो अभी हमने चर्चा कर ली है क्या कि नीतिगत दर में कमी की गई और इस नीतिगत दर में कमी के द्वारा बैंकों के द्वारा जो आम लोगों को ऋण दिया जाता है उससे संबंधित ब्याज दर में कमी आई। फिर बाजार में तरलता में वृद्धि हुई और मोरेटोरियम या ऋण स्थगन जैसे विनियामकीय सुधार भी किए गए। और मौद्रिक नीति समिति के इसी निर्णय के परिणाम स्वरूप मुद्रा पूर्ति में साढ़े बारह प्रतिशत की वृद्धि देखी गई। और हमें यह पता है कि अगर बाजार में मुद्रा पूर्ति में वृद्धि होती है तो फिर मुद्रा स्फीति में भी वृद्धि होने की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि मुद्रा स्फीति इस बात पर निर्भर करती है कि बाजार में मुद्रा की पूर्ति कितनी है और वस्तु और सेवा की उपलब्धता भी कितनी है।
तो 2020-21 में एकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी के पर्याप्त कारण थे। क्यों? इसलिए क्योंकि बाजार में मांग की कमी थी और मुद्रा पूर्ति का स्तर सही नहीं था। परंतु 2021-22 मतलब आगामी वित्तीय वर्ष में मौद्रिक नीति समिति को ज्यादा सतर्कता बरतनी होगी। वह क्यों बरतनी होगी? वह इसलिए क्योंकि आर्थिक क्रियाकलाप में वृद्धि को बनाए रखने के लिए मुद्रा पूर्ति को भी बनाए रखने की आवश्यकता होगी। साथ ही साथ मुद्रा स्फीति के स्तर को आरबीआई के द्वारा तय प्रसार 2% से 6% के बीच भी बनाए रखने की चुनौती मौद्रिक नीति समिति के समक्ष होगी। अब हम बात करते हैं तीसरे प्रश्न की, मतलब राजकोषीय पहल या बजट की। मंदी की स्थिति में क्या होता है? मंदी की स्थिति में सरकारी व्यय की भूमिका काफी महत्वपूर्ण होती है, लेकिन 2020-21 वित्तीय वर्ष के पहली तिमाही में यह देखा गया कि सरकारी व्यय में वृद्धि हुई, लेकिन दूसरी तिमाही में क्या देखा गया कि सरकारी व्यय में कमी आई। यही कारण है कि 2020-21 में पहले यह अनुमान था कि राजकोषीय घाटा वह कितना होगा, जीडीपी का 8%, और यह अनुमान लगाया गया था पहली तिमाही में सरकारी व्यय के आधार पर। परंतु जब सरकारी व्यय में दूसरी तिमाही में कमी देखी गई तो अब यह अनुमान है कि 2020-21 में राजकोषीय घाटा जीडीपी का 6% रह सकता है। अब अर्थशास्त्रियों के अनुसार 2020-21 की यह जो शेष अवधि है उसमें अगर सरकार यह चाहती है कि जीडीपी में वृद्धि हो तो फिर सरकारी व्यय में वृद्धि करनी होगी, और अगर यह होता है तभी जीडीपी में जो संकुचन की दर है उसमें कमी आएगी। और 2021-22 मतलब आगामी वित्तीय वर्ष की अगर हम बात करें तो अर्थशास्त्रियों का यह कहना है कि आगामी वित्तीय वर्ष में भी सरकारी व्यय में वृद्धि की अत्यंत आवश्यकता होगी। हो सकता है कि सरकारी व्यय में वृद्धि के फलस्वरूप राजकोषीय घाटे में वृद्धि हो, परंतु अगर सरकारी व्यय पूंजीगत व्यय के रूप में होता है, मतलब कि बड़े स्तर पर अवसंरचनात्मक निर्माण किए जाते हैं, तो इससे आर्थिक क्रियाकलाप में वृद्धि होगी, और अगर आर्थिक क्रियाकलाप में वृद्धि होती है तो फिर जीडीपी में वृद्धि होगी, रोजगार सृजन में वृद्धि होगी, रोजगार सृजन में अगर वृद्धि होगी तो लोगों की आय में वृद्धि होगी।
लोगों की आय में अगर वृद्धि होगी तो फिर उपभोग में वृद्धि होगी और फिर सरकार के प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर की प्राप्ति में वृद्धि होगी, इससे सरकारी आय में वृद्धि होगी और अगर सरकारी आय में वृद्धि होगी तो फिर भविष्य में सरकार के राजकोषीय घाटे में भी कमी आएगी। तो वर्तमान में सरकार को राजकोषीय घाटे पर ध्यान केंद्रित नहीं करना चाहिए। अब हम बढ़ते हैं फिर एक अगले सवाल की ओर। यह सवाल है किससे संबंधित? वृद्धि और निवेश से संबंधित। देखिए, वृद्धि को केवल उपभोग आधारित या कंजम्पशन ड्रिवन नहीं होना चाहिए, बल्कि वृद्धि को निवेश आधारित होनी चाहिए, मतलब इन्वेस्टमेंट ड्रिवन। क्योंकि विकासशील अर्थव्यवस्था में अगर लंबी अवधि तक वृद्धि को बनाए रखना चाहते हैं तो फिर यह वृद्धि निवेश आधारित होनी चाहिए। परंतु एक दशक से क्या देखा जा रहा है कि निवेश की दर में कमी हो रही है। जैसे 2011-12 वित्तीय वर्ष में निवेश दर वह कितना था? जीडीपी का 38.9%, जबकि 2018-19 में निवेश की दर कितनी है? जीडीपी का 32.2%। इसका मतलब क्या है कि निवेश की दर में गिरावट है। तो निवेश की दर में वृद्धि हो, इसके लिए नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन जैसी पहल सरकार के द्वारा प्रारंभ करनी चाहिए। इसके साथ ही साथ सरकारी व्यय में वृद्धि होनी चाहिए, जिसकी अभी हमने बात की है। फिर निजी क्षेत्र निवेश करे, इसके लिए देश में अनुकूल वातावरण का निर्माण हो, और यह जो अनुकूल वातावरण है यह गैर आर्थिक कारकों पर भी निर्भर करता है, जैसे सामाजिक संघर्ष में कमी, प्रदर्शन और धरनों जैसी घटनाओं में कमी, और नए-नए सुधार कार्यक्रमों को अपनाना अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए काफी जरूरी है। परंतु इसके लिए यह भी आवश्यक है कि सुधार को सही समय पर अपनाया जाए, साथ ही साथ सुधार को सहमति के साथ अपनाया जाना चाहिए ताकि उसका विरोध ना किया जाए, जो विरोध अभी हम कृषि कानून के संदर्भ में देख रहे हैं। तो निष्कर्ष रूप में वर्तमान स्थिति का अगर हम आकलन करें तो फिर 2025 ईस्वी तक 5 ट्रिलियन वाली भारतीय अर्थव्यवस्था का लक्ष्य काफी दूर लगता है। 2019 ईस्वी में भारतीय अर्थव्यवस्था का आकार था 2.7 ट्रिलियन डॉलर, और अगर 5 ट्रिलियन अर्थव्यवस्था का आकार बनाना है तो फिर अगले 6 वर्षों में जीडीपी में वृद्धि दर 9% प्रतिवर्ष होनी चाहिए। तो सरकार के समक्ष मौजूदा चुनौतियां क्या-क्या हैं? नंबर 1, गरीबी में कमी। नंबर 2, कुपोषण दर में कमी। नंबर 3, बेरोजगारी दर में कमी। और नंबर 4, सामाजिक समावेशन में वृद्धि। और इन चुनौतियों का समाधान तभी हो सकता है जब केवल और केवल सरकार वृद्धि को प्राप्त करे।
अब इस आर्टिकल से संबंधित प्रश्न है। प्रश्न है, वित्तीय वर्ष 2021-22 में सकारात्मक वृद्धि दर को प्राप्त करने के लिए कुछ उपाय बताएं। अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे आर्टिकल की ओर, जिसका शीर्षक है losing the plot on women's safety. और यह आर्टिकल जीएस पेपर वन में शामिल विषय सामाजिक सशक्तिकरण के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं इस आर्टिकल को विस्तार के साथ। इस आर्टिकल का आधार है महाराष्ट्र सरकार का शक्ति कानून या Maharashtra Shakti criminal law Maharashtra amendment bill 2020। आखिर सरकार को इस बिल को लाने की आवश्यकता क्यों पड़ी? तो जरा इसका आधार देखिए। इसका आधार है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का 2019 का आंकड़ा, जिसके अनुसार महिलाओं के खिलाफ साइबर स्टॉकिंग और धमकाने के सबसे अधिक मामले दर्ज हुए कहां पर? महाराष्ट्र में। और पिछले तीन साल में इस तरह के 1126 मामले दर्ज हुए हैं। और देश भर में 2017 से 2019 तक महिलाओं के खिलाफ साइबर क्राइम के एक तिहाई मामले महाराष्ट्र में रिपोर्ट किए गए हैं। वहीं एक सौ चौरासी मामलों के साथ आंध्र प्रदेश दूसरे और संतानवे मामलों के साथ हरियाणा तीसरे स्थान पर है। अब जरा हम शक्ति कानून के प्रावधानों पर गौर करते हैं। देखिए क्या-क्या प्रावधान है। एक एक कर मैं पढ़ रहा हूं, उसको आप ध्यान से सुनिए और अपनी नजर स्क्रीन पर बनाए रखिए कि बलात्कार के गंभीर और घृणित मामलों में मौत की सजा का प्रावधान, एक तो ये, और ऐसे अपराध की जांच के लिए पंद्रह दिनों की समय सीमा तय, और अगर योग्य कारण है तो फिर पंद्रह दिनों की समय सीमा को और सात दिन बढ़ाया जा सकता है। फिर आगे देखिए कि इन मामलों की चार्जशीट दाखिल होने के बाद कोर्ट में प्रतिदिन सुनवाई होगी, जो कि तीस दिनों में पूरी करनी होगी। कोर्ट से सुनवाई के बाद 45 दिनों के अंदर केस की फाइल पूरी कर ली जाएगी, जिसमें पहले कितने लगते थे? छह महीने लगते थे। आगे देखिए कि शक्ति एक्ट के अंतर्गत हर जिले में स्पेशल कोर्ट, विशेष पुलिस टीम का प्रस्ताव, पीड़ित महिला और बच्चों के लिए विशेष संस्था का गठन किया जाएगा। फिर आगे देखिए कि एसिड हमले के अपराध को गैर जमानती किया जाएगा, साथ ही सजा 10 साल से कम नहीं होगी। इसके बावजूद कि तेजी से बढ़ते अपराध को देखते हुए मौत की सजा और पीड़िता को आर्थिक मुआवजे का प्रावधान होगा, जिसमें जुर्माना 10 लाख रुपए तक का होगा, जो पीड़िता की प्लास्टिक सर्जरी और चेहरे के ऑपरेशन के लिए खर्च किए जाएंगे। आगे देखिए कुछ प्रावधान और भी हैं कि इस प्रस्ताव में गैंगरेप या रेप मामले में 16 साल की कम उम्र की अगर पीड़िता रही तो 12 साल की सजा का प्रावधान होगा। फिर आगे कि सोशल मीडिया सहित संचार के किसी भी माध्यम के लिए महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार या शोषण के मामले में कम से कम 2 साल की सजा और 1 लाख रुपए का जुर्माना होगा। यहां तक कि ऐसे मामलों में मोबाइल सर्विस प्रोवाइडर्स और सरकारी कर्मचारी जांच में सहयोग ना करे तो उनको जेल या फिर जुर्माना लगाया जा सकता है। आगे देखिए कि आईपीसी की धारा 354 में एक सेक्शन ई जोड़ा जाएगा, जिसके तहत सोशल मीडिया, फोन या फिर किसी भी डिजिटल माध्यम से उत्पीड़न, आपत्तिजनक टिप्पणी या धमकी के मामले में केस दर्ज होगा। विधेयक में अपमानित, जबरन और बदनाम करने के इरादे से महिलाओं के खिलाफ यौन और अन्य अपराधों के बारे में गलत जानकारी प्रदान करना, झूठी शिकायतों और कृत्यों के मामले में सजा का प्रस्ताव करता है। इसका मतलब यहां पर यह है कि अगर किसी व्यक्ति को जानबूझकर महिलाओं के विरुद्ध यौन सहित अन्य अपराधों में अगर उसका नाम लिया जाता है और बाद में यह पता चलता है कि यह कार्य झूठा है, तो फिर उसके विरुद्ध कार्रवाई करने की बात इसमें कही गई है। तो अब जो हमने शक्ति बिल के प्रमुख प्रावधानों पर चर्चा की, तो इस बिल का विरोध किया जा रहा है और इसके विरोध करने का कारण है वह क्या है कि इसके निर्माण में व्यापक स्तर पर विभिन्न हितधारकों से सलाह नहीं ली गई, एक। और दूसरा कि इस बिल के प्रावधानों से ऐसा लगता है कि जो मौजूदा क्रिमिनल कानून है उसकी समझ बिल बनाने वालों के पास नहीं है। ऐसा क्यों कहा गया, अब उसकी हम समीक्षा करते हैं। और यह हम समीक्षा करते हैं विरोध के विभिन्न आधार शीर्षक के अंतर्गत। देखिए हमने क्या देखा कि महिला के विरुद्ध यौन सहित या अन्य अपराध की अगर गलत जानकारी किसी व्यक्ति को बदनाम या गलत इरादों के उद्देश्य से दी जाती है तो फिर इसके लिए सजा का प्रावधान है। अब ये जो प्रावधान जो शक्ति बिल में किया गया है, ठीक यही प्रावधान sexual harassment of women at work place prevention provision redressal act 2013 में भी दिया गया है। और यह प्रावधान कि अगर किसी व्यक्ति को बदनाम करने के उद्देश्य से महिलाओं के विरुद्ध यौन सहित अन्य अपराध की जानकारी दी जाती है तो फिर यह प्रावधान पितृसत्तात्मक अवधारणा को पुष्ट करता है। वह क्या है? वह यह है कि महिलाएं झूठी होती हैं और महिलाओं पर विश्वास नहीं किया जा सकता।
यह बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि समाज के सशक्तिकरण से संबंधित कानून के दुरुपयोग की संभावना हमेशा से होती रहती है और ऐसा नहीं है कि उन कानूनों का दुरुपयोग नहीं हो रहा है। तो फिर सभी कानूनों में ऐसे प्रावधान होने चाहिए, ना कि केवल महिलाओं के विरुद्ध जो अपराध से संबंधित कानून है उसमें यह प्रावधान होने चाहिए कि अगर महिलाएं बाद में झूठी साबित होंगी तो फिर उनको सजा दिया जाएगा। आगे देखिए, इसी प्रावधान के अंतर्गत बात कर रहे हैं कि महिला के विरुद्ध अपराध या तो बंद दरवाजे के पीछे या फिर अकेले में होता है। तो ऐसी स्थिति में महिलाएं प्रत्यक्षदर्शी कहां से लाएंगी? और हमें यह पता है कि भारत में अपराध से संबंधित जांच में कितनी गंभीरता दिखाई जाती है। कुल मिलाकर बात यहां पर यह हो रही है कि अगर महिला अपने विरुद्ध हुए अपराध के लिए साक्ष्य प्रस्तुत नहीं कर पाएंगी तो फिर वह महिला मुकदमा हार जाएंगी। और केवल वह महिला मुकदमा ही नहीं हारेंगी, यह भी हो सकता है कि उस महिला को सजा भी मिले। तो जो कानून महिला सशक्तिकरण के लिए बनाया जा रहा है उसमें हम क्या देख रहे हैं कि वह खुद महिला के विरुद्ध है। अब दूसरे प्रावधान की बात करते हैं कि बलात्कार और एसिड अटैक में क्या दिया जाएगा? मृत्युदंड दिया जाएगा। वो तब दिया जाएगा जब अपराध की प्रकृति घृणित होगी। अब सवाल यहां पर यह उठता है कि अपराध की प्रकृति घृणित है कि नहीं है, इससे संबंधित आखिर परिभाषा क्या है? क्योंकि इसमें तो परिभाषा दी ही नहीं गई है। तब तो फिर यह न्यायालय की व्याख्या पर ही निर्भर करेगा। और अभी तक घृणित अपराध से संबंधित कोई निश्चित मानदंड देश में नहीं है। यह न्यायाधीश के ऊपर निर्भर करता है कि वह किसी अपराध से संबंधित मामले की सुनवाई के दौरान यह निश्चित करे कि संबंधित अपराध की प्रकृति घृणित है या घृणित नहीं है। और रही बात मृत्युदंड की, तो मृत्युदंड के प्रावधान तो लंबे समय से देश में है, परंतु यह अपराध को रोकने में सक्षम नहीं है। तो विधायिका को यह बात समझनी होगी कि बलात्कार जैसी घृणित घटना को केवल कठोर दंड या मृत्यु दंड जैसे प्रावधान से ही नहीं रोका जा सकता, बल्कि रोकने के लिए कुछ प्रभावी कारकों को अपनाया जाना आवश्यक है, जैसे प्रभावी जांच, निष्पक्ष न्यायिक प्रक्रिया या सुनवाई की प्रक्रिया और फिर उचित सजा। और मृत्युदंड के प्रावधान से एक खतरा और भी है, और वह खतरा है कि अपराधी साक्ष्य को समाप्त करना चाहता है, मतलब कि अपराधी पीड़िता की कहीं हत्या न कर दे। अध्ययन के अनुसार ज्यादातर यौन शोषण संबंधी अपराध पीड़िता के रिश्तेदार या नजदीकी व्यक्ति के द्वारा की जाती है। तो इस स्थिति में पीड़िता मृत्युदंड के प्रावधान के कारण अपराधी के विरुद्ध मुकदमा दर्ज शायद ना कराए। और न्यायिक प्रक्रिया पर आधारित एक अध्ययन के अनुसार न्यायाधीश मौत की सजा नहीं देना चाहते हैं।
अब हम बात करते हैं अगले प्रावधान की, जरा उसको गौर से सुनिए आप कि महिलाओं के विरुद्ध यह जो अपराध होगा तो उससे संबंधित जांच 15 दिनों में, उससे संबंधित सुनवाई 30 दिनों में और सुनवाई से संबंधित फिर जो अपील है वह 45 दिनों में पूरी कर ली जाएगी। लेकिन यहां जो यह दिन निश्चित किया गया है इसका परिणाम यह होगा कि अधूरी जांच होगी और अधूरी सुनवाई होगी, क्योंकि ना तो पुलिस और ना ही न्यायपालिका के पास पर्याप्त अवसंरचना मौजूद है। और आगे तो इस बात का जिक्र ही नहीं है कि अगर इस निश्चित समयावधि पर जांच, सुनवाई और अपील नहीं हो तो फिर क्या होगा, क्योंकि मौजूदा प्रणाली में पुलिस के पास पहले से ही कई केस हैं, सरकारी वकीलों की कमी है और जो वकील हैं उनके पास एक ही समय में कई मामले होते हैं। तो जब तक प्रणालीगत समस्या को दूर नहीं किया जाएगा तब तक नए कानून के निर्माण का कोई अर्थ नहीं है। एक और प्रावधान की बात करते हैं कि आईपीसी में नई धारा तीन सौ चौवन ई को शामिल किया गया। अब इसके तहत क्या है कि सोशल मीडिया, फोन या फिर किसी भी डिजिटल माध्यम से उत्पीड़न, आपत्तिजनक टिप्पणी या धमकी के मामले में केस दर्ज होगा। ऐसे समान प्रावधान इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 में मौजूद है। फिर अगला प्रावधान कि अगर पब्लिक सर्वेंट जांच प्रक्रिया को सही समय पर पूरा नहीं करता है, ढिलाई दिखाता है, तो उसके विरुद्ध भी कार्रवाई की जाएगी। ऐसे भी प्रावधान आईपीसी में पहले से ही मौजूद हैं। तो कुल मिलाकर निष्कर्ष रूप में यहां पर यह बात कही जा रही है कि महिलाओं के विरुद्ध अपराधों में कमी के लिए यह आवश्यक है कि सरकार मौजूदा कानून को लागू करने के तरीके को प्रभावी बनाए और कानून के त्वरित प्रभावी होने के लिए यह आवश्यक है कि उससे संबंधित अवसंरचना को मजबूत किया जा सके। अब इस आर्टिकल से संबंधित प्रश्न प्रश्न है कि महिलाओं के प्रति अपराध में कमी आए, इसके लिए अलग-अलग कानून बनाने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि वर्तमान कानून को सही तरीके से लागू करने की आवश्यकता है। कथन की समीक्षा करें। इस प्रकार हमने आज के संपादकीय से संबंधित इस वीडियो में एक संपादकीय और दो आलेखों पर चर्चा की। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.